चड्डी पहनती हो?
आओ जी।
कौन सी?
हम्म।
चड्डी बनियन के बिना लाइफ में आराम ही नहीं। जैसे चड्डी बनियन वैसी लाइफ। मुझे अलग अलग टाइप चड्डी बनियन बनानी है। खेल कूद के लिए एक चड्डी बनियन और सोने के लिए एक अलग चड्डी।
तो फाइनली दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होने वाली बॉलीवुड के मिस्टर परफेक्टनिस्ट Aamir Khan की फिल्म Lal Singh Chaddha का आज इंडिया में पांचवा दिन है और इन पांच दिनों में इस फिल्म ने इंडिया से और दुनिया भर से कितने करोड़ की कमाई कर ली है ये इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। साथ ही साथ बात करने वाले हैं दोस्तों कि क्या ये फिल्म इंडिया से ज्यादा अच्छी कमाई दुनिया भर में कर रही है और इस फिल्म का वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर जो लाइफ टाइम है वो कितना हो सकता है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर आप भी Aamir Khan के डाहार्ड फैंस है और उनकी फिल्म Lal Singh Chaddha को देख चुके हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप सभी देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। बात की जाए दोस्तों यहां पर अगर फिल्म Lal Singh Chaddha के बॉक्स ऑफिस की, तो जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों कि अद्वैत चंदन के डायरेक्शन में बनने वाली एक इंस्पायरिंग जर्नी है Lal Singh Chaddha, जिसमें आपको Aamir Khan एक बार फिर से हंसाते और रुलाते हुए नजर आने वाले हैं। इस बार साथ दिया है दोस्तों उनका इस फिल्म में नागा चैतन्य और Kareena Kapoor ने। वहीं दोस्तों इस फिल्म का बजट है लगभग दो सौ करोड़ रुपए का। बताते चले दोस्तों आपको कि Aamir Khan की इस इंस्पायरिंग जर्नी को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 3000 से 3500 स्क्रीन पर इंडिया में और लगभग 2000 स्क्रीन पर ओवरसीज में, यानी कि दुनिया भर में 5500 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था, जहां पर इस फिल्म ने अपने पहले दिन इंडिया से तो लगभग 12 करोड़ रुपए की नेट कमाई की, 14 करोड़ 80 लाख रुपए की ग्रॉस कमाई की। लेकिन दोस्तों वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म का अपने पहले ही दिन का जो कलेक्शन था वो लगभग 10 करोड़ से ज्यादा का था, यानी कि ये फिल्म अपने पहले ही दिन 24 करोड़ रुपए की शानदार ओपनिंग दुनिया भर में लेने में कामयाब रही और इस साल की बॉलीवुड की सबसे बड़ी ओपनर बनी। ऑडियंस की तरफ से दोस्तों इस फिल्म को अच्छे रिव्यूज जरूर मिले हैं, लेकिन दोस्तों क्रिटिक्स ने इस फिल्म को मिक्स रिव्यूज दिए हैं और यही वजह है दोस्तों कि Aamir Khan की फिल्म Lal Singh Chaddha के जो बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन से वो कुछ खास ग्रोथ के साथ दिखाई नहीं दिए। बताते चले दोस्तों आपको कि अपने दूसरे दिन इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर लगभग सात करोड़ छब्बीस लाख रुपए की कमाई करने वाली Lal Singh Chaddha ने अपने तीसरे दिन नौ करोड़ रुपए की नेट कमाई इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर की। तो वहीं दोस्तों अपने चौथे दिन इस फिल्म के जो कलेक्शन है वो भी लगभग सेम ही रहे हैं और इस फिल्म ने लगभग दस करोड़ बीस लाख रुपए की कमाई अपने चौथे दिन all India net box office पर की है। ऐसे में दोस्तों इस फिल्म का all India net box office पर जो कलेक्शन है वो तो अड़तीस करोड़ रुपए का शुरुआती चार दिनों में इंडिया नेट से हो चुका है। ऑल इंडिया ग्रॉस पर दोस्तों इस फिल्म ने लगभग अड़तालीस करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। लेकिन दोस्तों इस फिल्म का ओवरसीज में जो अपने पहले तीन दिनों का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन निकल कर आया था वो काफी धमाकेदार रहा और इंडिया से ज्यादा अच्छी कमाई इस फिल्म ने ओवरसीज बॉक्स ऑफिस पर की और ओवरसीज बॉक्स ऑफिस पर शुरुआती तीन दिनों में जहां इस फिल्म ने लगभग इकतीस करोड़ रुपए कमाए, तो अपने चौथे दिन को मिलाकर दोस्तों ये फिल्म ओवरसीज में भी चालीस करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर चुकी है। ऐसे में दोस्तों इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन है वो वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर अपने शुरुआती चार दिनों का अट्ठासी करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर चुका है, जो कि दोस्तों इस साल रिलीज होने वाली बॉलीवुड की सभी फिल्मों में सबसे ज्यादा है। दोस्तों बताते चले आपको कि इंडिया में तो इस फिल्म को काफी ज्यादा बॉयकॉट किया जा रहा है, लेकिन दोस्तों ये फिल्म ओवरसीज में काफी अच्छी कमाई करती हुई नजर आ रही है। अगर बात की जाए दोस्तों यहां पर इस फिल्म के आज यानी कि अपने पांचवें दिन के बॉक्स ऑफिस की, तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज स्वतंत्रता दिवस की छुट्टी होने की वजह से इस फिल्म को आज भी बॉक्स ऑफिस पर एडवांस काफी अच्छी मिली है और इस फिल्म ने आज एडवांस में दो करोड़ दस लाख रुपए के आंकड़े को पार कर दिया है। मॉर्निंग ऑक्यूपेंसी दोस्तों कल की ही तरह आज तेरह से अट्ठारह परसेंट की है। आफ्टरनून और इवनिंग ऑक्यूपेंसी भी लगभग सेम ही नजर आ रही है। साथ ही साथ दोस्तों नाइट की जो एडवांस ऑक्यूपेंसी है वो भी लगभग बारह से तेरह परसेंट की है। यानी कि दोस्तों आज के भी इस फिल्म के जो कलेक्शन है वो इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर लगभग आठ करोड़ रुपए के आंकड़े को टच करते हुए नजर आ सकते हैं, जिससे कि इस फिल्म का all India net box office पर जो कलेक्शन है वो छियालीस करोड़ रुपए का हो चुका होगा। ग्रॉस बॉक्स ऑफिस पर दोस्तों ये फिल्म लगभग पचपन करोड़ से ज्यादा की कमाई कर चुकी होगी। साथ ही साथ दोस्तों ओवरसीज को मिलाकर इस फिल्म का जो कलेक्शन है वो सौ करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर रहा है। दोस्तों बताते चले आपको कि इसी के साथ Aamir Khan की ये फिल्म इंडिया के साथ साथ दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर तो एक एवरेज ट्रेंड कर रही है, लेकिन अगर दोस्तों इस तरह से ही ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कमाई करती रही तो हो सकता है दोस्तों कि ओवरसीज में तो इस फिल्म को एक हिट फिल्म का स्टेटस मिल जाए। इंडिया में दोस्तों इस फिल्म को हिट होने के लिए ज्यादा कमाई करनी है। यही वजह है दोस्तों कि इंडिया में भले ही ये फिल्म एक फ्लॉप फिल्म कहलाएगी। आपको क्या लगता है दोस्तों, क्या अगर इस फिल्म को डायरेक्ट चाइना में भी रिलीज किया जाता तो क्या ये फिल्म दंगल और सीक्रेट सुपरस्टार की तरह वहां भी शानदार कमाई कर पाती है या नहीं? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और दोस्तों आपको ये फिल्म कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।